फ्रेंड्स, आज एक और नया design बनाते हैं। ये बहुत ही सुंदर design है और इसको बनाने के लिए तीन के मल्टीपल फंदे प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा लिया है। इसको Border में भी अप्लाई कर सकते हैं और ladies Gents sweater cardigan में भी बना सकते हैं। बहुत ही सुंदर design लगेगा और बनाना भी बहुत ही आसान है। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने थर्टीन फंदे लिए हैं, तेरह फंदे लिए हैं इसमें, और हमने एक फंदा उतार लेना है और धागा आगे करके दो फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। फिर एक फंदा सीधा बनाना है धागा पीछे करके, फिर धागा आगे करके दो फंदे उल्टे। ये पूरी रो इसी तरह बनेगी। फिर एक फंदा सीधा, ये दो हमने बेस रो बनानी है। इसके बाद हमने दोबारा इस रो, इन दो सिलाइयों को रिपीट नहीं करना है। ये फर्स्ट रो है। और लास्ट का फंदा हमने सीधा बना लेना है। ये फर्स्ट रो, फर्स्ट रो थी। अब सेकंड रो में पहला फंदा उतार लिया और जो फंदे हमने दो उल्टे बनाए थे उनको अब हम सीधा बनाएंगे। दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। पूरी रो ऐसे ही बनेगी। ये दो रो हमने दोबारा design में रिपीट नहीं करनी है, बस Border यहीं शुरुआत में ही बनानी है।
और लास्ट का फंदा हमने उल्टा बना लेना है। अब हम design स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट रो, पहला फंदा उतार लिया, धागा आगे करके दो फंदे उल्टे बना लिए और धागा पीछे करके ये जो हमने सीधा फंदा बुना हुआ है इसके यहाँ पे जो ये वाला है, ये ये जो फंदा आता है हमने इसको इसको उठा के ऊपर करना है और इसको सीधा बुन लेना है और इस फंदे को जो सीधा बुना हुआ फंदा है इसको यूं ही उतार लेना है। फिर धागा आगे करना है, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करके ये जो बुन सीधा फंदा बुना हुआ है इसके साथ नीचे से ये जो ये यहाँ से जो आता है फंदा इसको उठा के ऊपर रखना है और इसको सीधा बुन लेना है। और जो जो सीधा फंदा है इसको यूं ही बिना बुने उतार लेना है। फिर धागा आगे करना है, दो फंदे उल्टे, फिर ये जो ये जो फंदा नज़र आता है हमें ये इसको उठा के हमने सिलाई पर डालना है और इसको हमने सीधा बुन लेना है। ये धागा पीछे करके इसको हमने सीधा बुन लेना है और ये जो सीधा बुना हुआ फंदा है इसको हमने बिना बुने उतार लेना है। फिर धागा आगे, दो फंदे उल्टे और लास्ट का फंदा हमने सीधा बना लेना है। ये थी फर्स्ट रो design की। और इसके बाद सेकंड रो में हमने पहला फंदा उतार लेना है और दो फंदे हमने सीधे बनाने हैं। फिर धागा आगे करना है और ये जो दो उठाया हुआ फंदा और जो बिना बुना हुआ दो फंदे हो गए थे इसको दो का एक उल्टा बुनेंगे। फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, ये उल्टी साइड है। फिर धागा आगे, ये जो उठाया हुआ फंदा बुना था और जो बिना बुने फंदा था दोनों को दो का एक बनाएंगे।
फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे, फिर धागा आगे दो फंदे जो हैं दो का एक उल्टा बना देंगे, फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे, फिर धागा आगे एक फंदा उल्टा। और सारा design ये दो सिलाइयों पर ही बनेगा। एक बार और रिपीट कर लेते हैं। पहला फंदा उतार लिया, दो फंदे उल्टे बना लिए, फिर अब हमने क्या करना है, ये जो अब हमने इसको नहीं उठाना है, इस फंदे को नहीं उठाना है, इसके साथ जो बुना फंदा था ना वो हमें नज़र आएगा, ये वाला, इसको उठा के हमने ऊपर रखना है और अब हमने इसको बुनना है। और ये सीधा फंदा एज it is हमने बिना बुने उतार लेना है। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, और ये जो इसके साथ जो नीचे बना हुआ फंदा है हमने इस, ये नहीं उठाना, हमने हमने इसको नहीं उठाना, हमने अब हम इसको उठाएंगे। और इसको हम सीधा बुनेंगे और बिना बुना फंदा, सीधा फंदा जो है यूं ही उतार लेंगे बिना बुने। फिर दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, ये जो साथ वाला फंदा नज़र आ रहा है हमने इसको उठाना है इस बार, और यहाँ ये यूं ये जो फंदा नज़र आ रहा है इसको उठा के यहाँ रखेंगे और इसको सीधा बुनेंगे और सीधा वाला फंदा हम यूं ही बिना बुने उतार लेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा बुन लेना है। फिर वैसे ही सेकंड रो की तरह पहला फंदा उतार लिया, दो फंदे सीधे बुने, धागा आगे, ये जो दो फंदे हैं दो का एक उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा आगे, ये दो का एक सीधा उल्टा बनाएंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा आगे, दो का एक उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ये अब इस तरह से सारा पैटर्न बनेगा।
दो सिलाइयाँ ऐसे ही डलती रहेंगी और बहुत ही सुंदर design आएगा और इस तरह से ये बनेगा, बहुत ही सुंदर design आएगा।